नमस्ते भाइयों और बहनों, आज हम कर रहे हैं पिक्चर अजीब दास्तान का रिव्यू जो हम नेटफ्लिक्स में देख लिए हैं। तो पहली चीज आपको बता दें कि इस एक पिक्चर में आपको चार पिक्चर का फायदा मिलेगा। क्या कहते हैं उसको, एंथोलॉजी है, एक ही थीम पे जो है चार अलग अलग कहानी दिखाया गया है। तो पहली स्टोरी का नाम है मजनू और इसके निर्देशक है शशांक खेतान और इसमें फातिमा सना शेख जो है वो सविता भाभी के किरदार में है। हाँ सही बता रहे हैं। और उनके पति बने हैं जयदीप अहलावत और वो पति से ज्यादा उनके पिता लग रहे हैं। हाँ तभी ना वो बेचारी इधर उधर देख रही थी। खैर एनीवेज, ये कहानी हमको ज्यादा इम्प्रेसिव नहीं लगी, लेकिन एक बार देखने योग्य जरूर है। दूसरा कहानी है, उसका नाम है खिलौना, उसको राज मेहता ने डायरेक्ट किया है और इसमें नुसरत भरूचा और अभिषेक बनर्जी हैं। कहानी एकदम ट्विस्टेड है, हाँ थोड़ा सस्पेंस भी है और थोड़ा अमीर और गरीब का बीच का जो दीवार है वो थोड़ा दिखाया गया है, तो आप जरूर देखना। अमीर क्या, मिडिल क्लास और गरीब के बीच का दिखाया है। अमीर गरीब के दिखाने की किसी को हिम्मत कहाँ हमारे देश में। खैर एनीवेज, तो एक चीज बेटा हम जरूर कहना चाहेंगे कि अभिषेक बनर्जी बहुत बढ़िया एक्टिंग करते हैं। बेचारे की शक्ल ही ऐसी है कि हर बार उसको मुजरिम, कातिल और जो है रेपिस्ट ऐसा सब रोल मिल जाता है, लेकिन लड़का बहुत अच्छा एक्टर है बेटा, बहुत बहुत आशीर्वाद। तीसरी कहानी का नाम है गीली पुच्ची और इस कहानी में है कोंकणा और अदिति राव हैदरी और एकदम बेस्ट एंड बेस्ट स्टोरी है गीली पुच्ची। हाँ नाम सुन के हमको लगा थोड़ा उस टाइप का होगा, लेकिन नहीं, कहानी एकदम बेजोड़ है और इसके निर्देशक है नीरज घायवान और उन्होंने बहुत अच्छा निर्देशन किया है और कोंकणा ने तो एकदम इंटरनेशनल लेवल का एक्टिंग कर दिया है। हाँ मतलब ज्यादा बड़ी बात नहीं बोलेंगे, लेकिन अगर आपके पास नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन नहीं है तो सिर्फ और सिर्फ कोंकणा की परफॉर्मेंस देखने के लिए आप जो है नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन ले लो और बाकी तीन स्टोरी देखो चाहे मत देखो, गीली पुच्ची जरूर देखना। तो हम हमारी ओर से कोंकणा आपको गीली पुच्ची। और चौथा कहानी का नाम है अनकही और मुख्य भूमिका में उसमें है शेफाली शाह और मानव कौल और दोनों बहुत बेजोड़ कलाकार हैं। दोनों ने बिना कहे ही एक्सप्रेशन से बहुत अच्छी अदायगी की है और दोनों बधाई के पात्र हैं। साथ में निर्देशक कयोजे ईरानी का फर्स्ट प्रोजेक्ट है, तो बेटा कीप इट अप, आपने बहुत अच्छा काम किया, एकदम नुआंस्ड डायरेक्शन हम कहना चाहेंगे आपने किया है। लेकिन सच बात यह है कि गीली पुच्ची के बाद थी अनकही, तो कहीं ना कहीं उसका इम्पैक्ट जो है ना वो खो गया था। हम होते ना अगर करण जौहर सर के साथ तो हम उनको बोलते कि पहला ये तीनों कहानी रखो और एंड में रखो गीली पुच्ची, तो क्या पिक्चर खत्म होता एकदम फीलिंग के साथ। पर फिर भी ऐसा हो नहीं सकता कि आंटी कोई पिक्चर देखे और उसकी गलती ना पकड़े, तो इस पिक्चर का भी एक ठो गलती हम पकड़ लिए हैं और वो पिक्चर का गलती ये है कि शेफाली शाह पूरी रात जो है गुलछर्रे उड़ा रही और घर नहीं आई और उसका खसम एक बार नहीं पूछा कि तुम कहाँ गई थी। तो राजा ऐसा नहीं होता है। हमारे पंडित जी हम दो मिनट इधर उधर सब्जी लेने लेट हो जाए तो बीस फोन कर देते हैं। हाँ तो ऐसा नहीं होता है राजा, अगली बार आप लोग ध्यान रखना, ठीक है।
तो कुल मिला के पिक्चर जो है वो देखने योग्य ज़रूर है। आप लोग भी देखो स्वयं विवेक से और कमेंट्स में हमको लिख के बताओ आपको कैसी लगी। ठीक है? अच्छा चलते हैं। चाय चढ़ाई है।